दोस्तों, आज मैं आपके लिए पांच ऐसे इंसान लेकर आया हूं जिन्होंने लोगों के बीच में अपने खतरनाक stunts को दिखाकर काफी नाम कमाया। हालांकि उन stunts को करने के दौरान उन्होंने अपनी जान भी गंवा दी, जिन्हें देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पेवेल काशिन। रशिया का रहने वाला पेवेल stunts के बाद उन्हें ऑनलाइन पोस्ट करके काफी फेमस हो गया। यहाँ तक कि उनके stunts को देखने के लिए काफी लोगों की भीड़ जमा हो जाती थी। लेकिन एक दिन stunts के दौरान जब वो एक छत के किनारे पर हवा में उछलकर फ्लिप मार रहे थे, तभी लैंड करने के दौरान उनका पैर फिसलने की वजह से वो बिल्डिंग से नीचे जा गिरे और उनकी वहीं पर मौत हो गई। हालांकि ये पूरी घटना उनके कैमरे में कैद हो गई। जैन विकर। साल 2013 में जब एक शो के दौरान हवा में एक स्टंट को किया जा रहा था, तभी जैन प्लेन के ऊपर ही अपने स्टंट को परफॉर्म कर रही थी। लेकिन जब पायलट ने प्लेन को एकदम से हवा में ही उल्टा कर दिया तो बैलेंस बिगड़ जाने की वजह से उसका प्लेन जमीन में आकर टकरा गया, जिससे काफी तेज धमाका हुआ, जिसे वहां मौजूद हजारों लोगों ने अपनी आंखों से देखा। जिसके बाद वो प्लेन और उसमें मौजूद पायलट दोनों मौके पर ही मारे गए। सियान यूइंगम डेथ। इंग्लैंड का रहने वाला ये व्यक्ति जब अपने फाइटर प्लेन को उड़ा रहा था तो एक स्टंट के दौरान उसके प्लेन में कुछ खराबी आ गई, जिसके बाद सियान ने तुरंत अपनी सीट को इंजेक्ट कर लिया, लेकिन बावजूद इसके उसका पैराशूट नहीं खुला, जिसके कारण वो तेजी से नीचे आकर जमीन से टकरा गया और इसी तरीके से सियान की जिंदगी हमेशा के लिए खत्म हो गई। डैन विकैरी। न्यूजीलैंड का रहने वाला ये व्यक्ति दुनिया के सबसे अच्छे बेस जंपर और स्काई डाइविंग के लिए जाना जाता था, लेकिन साल 2013 में डैन ने विंग सूट चैंपियनशिप में सेकंड स्थान हासिल किया था। लेकिन साल 2014 में जब डैन अपने दोस्तों के साथ एक प्लेन से विंग सूट पहनकर जंप करने का डिसाइड करते हैं तो उनका वो प्लेन रास्ते में ही क्रैश हो जाता है, जिस वजह से डैन और उसका दोस्त उसी समय मर जाते हैं। हालांकि उसके साथ मौजूद दूसरे लोग उस घटना से बच जाते हैं। एरिक रोनर। उनतीस सितंबर 2015 को कैलिफोर्निया में स्काई डाइविंग के दौरान रॉनर की नीचे गिरने से मौत हो गई। मैं आपको बता दूं, रॉनर एमटीवी जैसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा हुआ था, लेकिन बदकिस्मती से जब वो जंप के दौरान तेजी से नीचे आ रहा था तभी एक पेड़ उसके सामने आ गया और एरिक उससे जा टकराया। और फिर बाद में जब लोग उसे ढूंढते हुए वहां पहुंचे तो एरिक की मौत पहले से ही हो चुकी थी। दोस्तों, आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा, आप वीडियो को लाइक या फिर हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और इसी तरह के मजेदार वीडियोस देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।